हलो दोस्तों मेरा नाम है खुटसीद आलम और आप देख रहे हैं आपका अपना पसंदीदा चैनल भरगेन का शेर्ट आज मैं आपके लिए लाया हूँ बहुती स्पेसर रेश्पी बेच दिलर्वा सीख आज मैं आपको बताऊँगा आप आसानी से अपने घर में अपने रे को फाइन चॉप कर लेना है कैसे करके दिखा दो यह देखिए इस तरीके से आपने काट लेना है अगर आप बाई चांस ऐसी कटिंग ना कर पाएं तो मैं आपको वीडियो खतम होते होते एक आईडिया बताऊँगा आप ऐसे कर ले अब मैं इसी तरीके से सारी बिंस काट काटने के बाद अब हम काटने के गाजर इस तरीके से आसान तरीका में आपको बताने ओलों है आप उसके बाद आपने ऐसे यह देखिए सैट करना है इसे हलका सा दबाना है ऐसे यह काट लेना है उसके बाद ऐसे घुमाया और ऐसे सेट किया और यह देखिए ऐसे आपने काट लिया इस तरीके से जैसे कि मैं काट रहाँ अब आपने गोबी काटने है कैसे यह देखिए इस तरीके से गोबी काटने का बहुत ही आसान तरीका यह ऐसे यह देखिए अब आपने इसको उबाल और आपको यह cup में बता दूँ कितनी है, यह है एक केक cup, हमारा वाला आपका वाला पता नहीं सब्जी उबालने का तरीके क्या है आपने उभलते हुए पानी में डालना है यह देखिए जैसे कि आप यह देख रहें आप यह हमारे पानी उबल चुका है। अब मैं सरब एक मिनट उबा लूँगा और तुरांत कर दूँगा गैस बंद और इसको फटाक से चाल लूँगा चालने के बाद आपने करना है इसको ओपर ठंडा पानी डालना है ताकि सब्जियों का कलर खराब ना हो यह देखिए कितनी अच्छी तरीके से हमारी सब्जिय आप अगर ऐसे हाथ से नहीं दबा सकते हैं तो आप कपड़े में लेके नचोर लें अगर दबा सकते हैं आप में जान है तो आप ऐसे भी नचोर सकते हैं रखिए कितनी अच्छी से मैंने नचोर लें इस तरीके से नचोरना है पानी नहीं होना चाहिए आपने लेना एक ड चावति नहीं कि अच्छी तरीके से बतार है कैसे सब्जी काटनी है, पैण बैंने 2 राइन यानिकी सेमोलीना, फोली एक स्पटा सेचे बाइणी यानिकी समोलिना जिटेछ, वक्रिकोर जिटेंस, बिलाल हो जाएगी मतलब हलकी एक दम तब आपने कहा कहलना है ? हमें डालना ना है GitHubन को भी हमें हलूज इस्पून काजू , और कि लुए में तैसमें लिख सबाूं है से रोष्ट करूगा अब हमारी सूजी बहुत ही अच्छे से लाल हो चुकी है जैसे मुझे चाहिए था केमरे में मुझे पता नहीं है लाल दिख रही है या नहीं अब मैं क्या करूगा गैस कर दूगा बंद और इसको डालूगा चॉपिंग बोर्ड के ऊपर और इसको बेलन रोष्ट किया है यह देखिए ऐसे आपने करश्ट कर लेना है जो आमने काजू पीनट करश्ट किये थे वह इसमें सबजी में डाल देना है उसके बाद आपने इसमें डालना है दो टेवल स्पून बिरेड करम दो टेवल स्पून धनिये के पत्ते बारिक कटे हुए एक टे भारिक कटी हुई हरी मेर्ज, बादा घी पून-जीरा पौडर, बादा घी पून-गरम मसाला, बहें वदेशें, इलाची पौडर, बॉक-प प्रक्ड, ब्लेक पेपर, और आपने इसमें डालना है ग्रेड किया हुआ पनीर 60 ग्राम ये सारी चीज़ें डालने के बाद आपने इसको रखना है साइट में और आपने लेना है एक चुकुंदर और इसको यह देखिए ऐसे छोटा-छोटा-छोटा काटना है काईसे भी आप काट लें रफली अच्छे से कूट लें थोड़ा आप चाहें तो इसमें 2 बूंद पानी डाल सकते हैं अब मैंने इसको बहुत ही अच्छे से पीस लिया और मैंने इसमें 2 टेबल इस्पून पानी डालाए आप से क्या जोँट गोलना है दखीए इस तरीके से अब आपने क्या करना है इसको ऐ या फिर ऐसे करके पीछ लें, आपकी मर्जी है, बस में चीज़े इसका चकुंदर का कलर, हमको कलर की जरूत है, और आपने ये देखिए, ऐसे इसको अच्छे से मिक्स किया अब, और मैंने आपको बोलाता, अगर आप सब्जी ना काट पाएं, तो आपने क्या करना है, सब्जियों को उवाल लेना है, रफली काट के, उसके बाद चापड से चौप कर लेना है, ये है वो तरीका, अब इसका कलर देखाना आपने, कितना बढ़िया हो गया, ऐसे मिक्स करने क आपने क्या करना है, इसको टेस्ट करना है, अगर आपको कुछ कम लगे, आपके टेस्ट के हसाब से तो आप डाल सकते हैं, लेकिन ये इतना परफेक्ट है ना, मतलब कभी-कभी मुझे भी बिस्वास नहीं होता कि ऐसा जादू कैसे हो जाता है, मुझे लग रहा था कि नम लेनी है, मोटी और चौरल, सबसे सही सीख यही है, सीख लगाने की, लगाना कैसे आपको दिखा देना, आपने हमेशा की तरह सबसे पहले हाथ को गीला करना है, इस तरीके से, उसके बाद इसको ऐसे आपने पकड़ना है, इस तरीके से, जिदना आपको चाहिए, और ऐसे बाद इस तरीके से देखिए आपने लंबा कर लेना है और बीच बीच में आपने हाथ को गीला कर लेना है यह देखिए बहुत ही आसाले सीख में लगाना और आज की खास बात क्या है आपको बताता हूँ मैंने थोड़ा सा इस तरफ जादा रखा है क्योंकि मैं आज है ऐसा उल्टी सीख तंदूर में डालने वाला हूँ और अभी यह हुआ नहीं है इसमें कुछ बाकी है तो आप भाग ना जाएं पूरा वीडियो देखें क्या वाकी है क्या करूंगा मैं आपको दिखाता हूँ करके अब आपने का करना है टेवल को ऐसे साप कर लेना है सुका ले और आपने इसमें डालना है तिल यह देखिए ऐसे फैला के और आपने इसमें डालना है धनिये के पत्ते यह देखिए यह हो गया तयार अब आपने क्या करना है आपको बताता हूँ आपने सीख लेनी है और अपने हाथ को गीला करना है और इसमें ऐसे गीला हाथ लगा दे और इहां पर रखनी है दखिए इस तरीके से ऐसे रखा और इसको ऐसे घुमा दिया यह देखिए ऐसे घुमाना है आपने इससे को होगा ना चारो तरफ अच्छे से पनीड तिल और धनिये लग जाएंगे यह देखिए ऐसे आपने अच्छे से लगा लेना है अब आपने क्य यह गिर्टो नहीं जाएगा पनीर को बहा है। हल्कतें लीकर से Bakitab… बड़के कभीं करतेऊघ इन दो यह इंद करमा क्छा फसको पनीर के आंदर इसनारे से आपने तंदूर में दोन दोन धानी और इसमें लगा दे थकनारे आगगास। आपने इसको निकालना नहीं है, निकाल के जैसे मैं बटर लगाना आपको बताता हूँ, ऐसा कुछ ने करना है, और इसको मैंने एक्दम शिलो तंदूर में डाला है, ताकि आराम से पक जाए और कलर भी ना आए, यह देखिए, कितने शिलो तंदूर में पका रहा हूँ, बि इसी मेरे फेमिली मेंबर ने पूछा था, कि आप सेफ ऐसा आइडिया बताये कि कवाब पक भी जाए, और जले भी ना कलर ना आए, तो उसका तरीका यह है, कि आप सिलो तंदूर में बखाएं, तो आपके कवाब में कलर नहीं आएगा, यह देखिए, कितना प्यारा हुआ अब मैं आपको इसके निकालने का तरीका बता रहा हूँ, आप नहीं देखिए, ऐसे यहाँ पर टांगा, टांगने के बाद ऐसे दोनों हाथ से पकड़ना है, और प्यार से इसको यह देखिए, ऐसे निकाल देना है, अब यह बहुती आसानी से निकल जाएगा, ऐसे आप और बैलान्स आपने बना के रखना है ऐसे, ताकि टूटे ना, यह देखिए, कितने प्यार से मैंने आपको निकालने के दिखाया, आप यह ना सोचे, नकलिए, इसलिए मैं पूरा दिखा रहा हूँ, और आपने ऐसे रखा, यह देखिए, और आपने इसको काट लिया, कलर देख रहे हैं आप, एक दाम ला जवाब है, काटना कैसे, ऐसे घप करके नाहिब मारी, एक का दो किया, उसके बाद ऐसे सेट किया, और यहां से ऐसे, और आप चाहें तो ऐसे ट्रेंगल भी काट सकते हैं, लेकिन मुझे ना, ऐसे पसंद है, सिधा सिधा, यह देखिए, ल अपने आप में इतना खुबसूरत है, कुछ डालने का मन नहीं कर रहा है, तो आपने क्या करना है, हलका सा ऐसे चांट मसाला छिरगना है, थोड़े से धनिये के पत्ते बस, और कुछ ना डालें, नहीं तो इसकी खुबसूरती कम हो जाएगी, तो गुमा के दिखाद रहा ह तो, बेरी नाइस, आज मैं आपके लिए लेकि आया, बेच दिलिवरा सीख, और मिने बहुती आसान तरीके से बताया, कि आप आसान इसे कैसे बनाएं, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा, मेरा काम पसंद आया, आपके दिल को टच किया तो, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और वीडियो को जदा से जदा सेर करें, अपने फ्रेंड और फेमिली के साथ मिलते हैं, अगले वीडियो में एक नई रेस्पी के साथ, तब तक के लिए